शादी के तो दूसरे दिन तो मुझे ये पूछा गया कि मतलब मेरे ससुर ने पूछा कि तुम्हारा फर्स्ट नाइट कैसे बीता?
हम्म।
कि मेरे पति के सामने बोलने लगे कि मेरे खा लो और मेरे साथ ये ऐसी कर लो, चल के सो लो। तो मुझे मेरा ससुर गंदी-गंदी बातें बोलता था। अगर उसका ई जी, अगर ईगो वाला होता तो उसी तब न उसका ईगो हर्ट करता कि मेरे मेरे हस्बैंड भी मारते थे, मेरे ससुर जो है राजकुमार गुप्ता, वो भी आए दिन मुझ पे हाथ उठाते थे।
आपका ससुर?
कहे कि तेरा वीडियो हम बना के रखे हुए हैं अन्य लड़कों के साथ, जबकि मैं कभी किसी और लड़के के साथ नहीं सोई। मेरी ननद जो मेरे ही घर में रहती थी, लेकिन उस रात को मेरी ननद को मेरे हस्बैंड ने वहाँ अपने पापा के यहाँ छोड़ के आया था।
मतलब आपका हस्बैंड आपकी जो ननद थी उसको छोड़ के आ गया कि अगर इनको दुख होता तो सहायता नहीं करेंगे।
जी। जी, कोई मेरी मदद नहीं करेगा।
मतलब कि आपको साफ तौर पे आपको हर तरीके से दबाने का प्रयास किया गया, आपके साथ हर तरीके से दुष्कर्म करने का प्रयास किया गया है।
जी हाँ, यहाँ तक ले मेरे साथ में हाथ भी मेरा हस्बैंड उठाता था ना, तो जहाँ रहा जी, मेरे हस्बैंड भी मारते थे, मेरे ससुर जो है राजकुमार गुप्ता, वो भी आए दिन मुझ पे हाथ उठाते थे।
हम्म, मारता भी था आपको? मतलब कि ससुर और बेटा दोनों मिलकर आपको मारता था?
जी, और बोलते थे मैं हस्बैंड से बोलते थे तो मेरा हस्बैंड बोलता तेरा उनसे क्या लफड़ा चलता है, मैं नहीं जानता। तो बोलते कि आपका लफ मैं बोलती थी कि मेरा कोई लफड़ा नहीं आपका चलता होगा।
हम्म। हम्म।
तो बोलता नहीं ते मुझे हँसी हँसी उड़ाते थे कि नहीं तेरा ही लफड़ा चलता है, तभी तो तुम पे सब इतना अथी करता है लोग।
मतलब आपका पति आपसे बोलते थे कि अ, तुम प्यार करती है अपने मैंने मेरे पापा से।
जी, वो बोलते हैं तेरा और चचा चाचा का, तेरा और प पापा का लफड़ा चलता है, तू दोनों का मैंने मेरा किसी से लफड़ा मेरा लफड़ा चलता तो मैं आपके साथ नहीं रहती इतने थी रहने के लिए इतने कोशिश नहीं करती।
हम्म। बिल्कुल। अब समझिए कि इनका शादी मतलब कि शादी के डेढ़ साल बाद ही मतलब कि शादी जाते ही इनके जो भी परिवार के लोग थे और इनको ताना मारने लगे, ऐसे करने लगे, वैसे करने लगे कि मेरे साथ फिजिकल रिलेशन में रहो तब हम तुमको बेहतर तरीके से रखेंगे और बेहतर तरीके से आपको मतलब कि बहू बन के रहोगे। अगर तुम हमारे साथ नहीं सोती हो तो तुमको बहू बन के कोई नहीं रखेगा, यही बात है ना?
जी, ये लोग चाहते थे कि हम उनके मतलब पापा अपने पापा से दहेज ले लेके जाके और फिर उनको दें और उनकी बेटियों की शादी जिनका अपना बेटी की शादी करने के लिए मेरे सास ने और मेरे पति ने मेरा जीवन बर्बाद कर दिया।
हम्म। अब समझिए कि अपनी बेटी बेटी है और दूसरी की बेटी क्या है। इस बेटी की ज़िंदगी खराब कर दिया है इन मतलब कि लिच्चड़ों ने। अब समझिए कि इनकी स्थिति क्या हो गई है। कितने दिन से आप यहाँ मायके में हैं?
जी, 5 साल, साढ़े 5 साल से हम यहाँ पे हैं।
साढ़े पाँच साल से केट कोर्ट कचहरी का नक, चक्कर काट रहे हैं आप।
जी, हर बार मतलब पहले तो मैं बात भी करती थी, बहुत बात करने की कोशिश की, तो मेरा पति मुझे पर हँसी उड़ाता था, तू कोर्ट कचहरी कर, मैं तो ऐस ऐसे रह मैंने बोला कि ठीक है आप आ जाओ मैं केस ले लूँ।
हम्म।
वो बोलता था कि केस ले लो और कहीं बोलता था कि तो तोरे तुम आके तुम्हारे पापा आके नाक रगड़ो।
हम्म। हम्म।
तो हम बोल रहे हम ऐसा क्या किए कि हमें आपके पापा हमको आपके सामने अगर आप अच्छे रहते तो आपके सामने जब बोलता था कि हाँ मेरा खा लो, तो आप ससुर बोलते थे मेरे।
क्या बोलता था आपके पति? ससुर आपका बोलता था?
जी, पहले तो अकेले में बोलते थे और धीरे-धीरे इतना भटक खुल गया कि मेरे पति के सामने बोलने लगे कि मेरा <laughs> खा लो और मेरे साथ ये ऐसी कर लो, चल के सो लो।
हम्म।
ऐसा आपका ससुर बोलता था?
जी, जिसका नाम राजकुमार है। और मेरा पति ऐसे बोलता है घमंड तो उसका उस घमंड घमंड कहाँ जाता है? ईगो बोलता है तो उस टाइम उसका ईगो कहाँ गया? जब उसके सामने उसके होते हुए मुझे मेरा ससुर गंदी-गंदी बातें बोलता था। अगर उसका ई जी, अगर ईगो वाला होता तो उसी तब न उसका ईगो हर्ट करता कि मेरे होते हुए मेरी बीवी को कोई कैसे गंदी नज़र से देख सकता है।
आपका ससुर?
मैं सिर्फ़ अपने पति के साथ रहना चाहती जो मेरे लिए जी का काल बन गया। बिल्कुल नहीं है। मेरे ससुर जैसे लोगों को गंदी उन उनके साथ भी ऐसा ही उनकी बेटियों के साथ होता ना, तब भी मुझको भी सुकून मिले।
तब ये लोग समझते कि हाँ किसी बेटी के साथ कैसे व्यवहार किया जाता है।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल सर क्योंकि ये लोग मतलब मुझे कुछ समझते ही नहीं थे। जो उसको मन जो पसंद जैसे हमको सब कोई पसंद करने आया था, वैसे ही हर इंसान हर तरह से मुझे टॉर्चर करता था।
हम्म। देखिए रो रही हैं, कितना बिलख रही हैं। समझिए कि एक मतलब कि कहा जाए कि एक औरत रो रही है तो उसके मतलब कि दिल मतलब दिल पे चोट लगा तभी कोई औरत रोती है। समझिए कि अभी ये पाँच साल से यहाँ पे मायके में है, माँ बाप शादी कर देते हैं कि हमारी बेटी जाए वहाँ पे सुखी शांति से रहे, लेकिन ये कितना मतलब कि गंदी मतलब कि सोच के ये लोग इंसान हैं कि ये लोग मतलब कि बहू के साथ इतनी गंदी हरकत करना चाहते थे और सिर्फ अपनी बेटियों के लिए, सिर्फ अपनी मतलब कि मज़ा मारने के लिए, साफ तौर पे कहें तो आपको। अगर आप वही अगर इन लोगों के साथ सो जाती, सब अपना रिलेशन बना लेती तो आप सही थी।
भी आज तक मतलब कोई नहीं जानता कि मेरे साथ क्या-क्या हो रहा है। ये बात भी आज तक खुल के नहीं आता। अभी कुछ दिन पहले मेरे छोटका ससुर जिसका नाम आनंद सोनी है, उसने भी फ़ोन करके बताया कि मेरा हस्बैंड दूसरी शादी कर लिया है और ये भी बताया कि तेरा वीडियो हम बना के रखे हुए हैं अन्य लड़कों के साथ, जबकि मैं कभी किसी और लड़के के साथ नहीं सोई और ना ही कुछ भी किया या तो बात भी नहीं करती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरा जो पति है, आए दिन अपने दोस्तों को लाता था।
हम्म।
जब पुलिस ने उनके मतलब ससुर के सामने मुझे माफ़ी मँगवाता था लोग और पुलिस के सामने ही मुझसे मतलब किया कि नहीं अब से ऐसा नहीं कुछ होगा।
हम्म। अच्छा, पुलिस कुछ नहीं करता है?
जी नहीं, पुलिस कुछ नहीं किया था। उस टाइम मतलब पुलिस बोला कि कोई हस्बैंड वाइफ का मता है कि ये बोल रहा है कि अब से ऐसा नहीं करेंगे दिल्ली में। तो मैंने केस वापस लिया। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल है कि मैंने वो केस वापस ले लिया और मेरे ससुर को महिला थाना ने मतलब मेरे रूम से हटा दिया था। मेरे पति इतना रात-रात को आता था, मुझे टॉर्चर करता था, मुझ पे हाथ उठाता था, बोला जल जी, बोलता था कि बुलाओ छोटे पापा को, पाप मम्मी को अथी म जो पापा है उनको फ़ोन करके बुलाओ।
आपको मारता था भाई, गाली भी देता था आप लोगों को? हम्म।
तो मैं पहले तो 2-4 दिन बात को नहीं सुना उनके, फिर धीरे-धीरे मैंने मुझे भी लगा कि शायद बुला देते हैं कि ये हर दिन मतलब मुझसे मारपीट ही करेगा, इससे अच्छा मैं बुला देती हूँ।
बिल्कुल, मतलब क्या लगता है आपको वो लोग नहीं नहीं रखेंगे तो आप क्या कीजिएगा?
सर हम कुछ नहीं कर सकते, बस मेरा हँसी मतलब उड़ाता है, लेकिन कुछ भी हो जाए तुमको नहीं र मेरे शुरू से मेरी सास बोलती थी कि तुमको बसने नहीं दूँगी।
हम्म।
शादी के 2-3 दिन बाद से ही बोलती थी कि तुम मन
शादी के दो तीन दिन बाद से आपको टॉर्चर करने लगा लोग?
जी, मेरे मतलब शादी के तो दूसरे दिन तो मुझे ये पूछा गया कि मतलब मेरे ससुर ने पूछा कि तुम्हारा फर्स्ट नाइट कैसे बीता?
हम्म।
आपका ससुर आपसे पूछा कि
जी, जिसकी जानकारी मैंने अपने हस्बैंड को दी, देखी कि देखिए ना जी पापा जी ऐसे-ऐसे पूछ रहे हैं। तो बोले कि ठीक है तो तुम बता दो क्या ध दिक्कत है? मैंने कहा ठीक है हम नहीं बताएँगे, आप ही बता दीजिए।
हम्म।
तो मेरे ससुर बोले थे कि दिल्ली में भी ये लफ्ज़ बोलते थे कि मनीष को तो कुछ आता नहीं है, कि तुम चलो तुमको क्या कमी है, क्या नहीं कमी है।
हम्म। हम्म।
जबकि ज गए हुए दिल्ली गए हुए मुझे 2 दिन ही हुए थे, तब बोल रहे थे क्या
हम्म। मतलब कि आपको दो दिन गया हुआ हुआ था, वो चाहते थे कि मेरे साथ सोए।
जी। जी, वो चाहते थे कि हम उनके बस में हो जाएँ। वो बोले कि जितना तुम्हारे पास गाँव में जो कुछ-कुछ हो रहा था, हम लोग यहाँ से षड्यंत्र रच रहे थे।
हम्म। समझिए कि शादी होता है, शादी के दो दिन बाद इनके जो ससुर हैं इनसे आके पूछते हैं कि तुम लोगों का मतलब कि फर्स्ट नाइट, मतलब कि आम भाषा में लोग कहते हैं कि तुम लोगों का सुहागरात कैसे बीता। समझिए कितनी शर्म की बात है कि एक ससुर अपनी पतोह से, वो दो दिन की आई हुई है, उससे पूछ रहा है कि तुम लोगों का फर्स्ट नाइट कैसा बीता। तो समझ लीजिए कि ये कितनी गंदी मानसिकता के ये लोग हैं। और जो इनका पति है कहता है कि जाओ बता दो, यही बात है ना?
जी, और मेरी सास बोलती थी उसे दो मतलब बाद में मैंने सास से बोला कि देखिए मम्मी जी ऐसे-ऐसे सब पापा जी बोल रहे थे, वो भी हँस रही थी और बोल रहे थे उसके बाद से उन्होंने बोला कि जी, और बोलते थे कि तुमको बसने नहीं देंगे और मार-पीट करके मुझे यहाँ भेज दिया जाता था।
मतलब इन लोग घर का नियम है ये। अच्छा, अब आप क्या चाहती हैं, क्या उन लोगों के साथ क्या होना चाहिए ऐसे ऐसे लोगों के साथ?
मैं चाहती हूँ जैसा मेरे साथ हुआ है, उनकी बेटियों के साथ भी वैसे ही हो। जैसे मैं रो रही हूँ, उनकी बेटियाँ भी दर-दर दर भटके, तब मुझे सुकून मिलेगा, मेरी आत्मा को शांति तभी मिलेगी और सही मायने में मिलेगी। और मैं चाहूँगी कि मेरे ससुर राजकुमार गुप्ता, मेरे सास उषा देवी, मेरी जो छोटे ससुर है आनंद सोनी, मेरी ननदें निशा, नीतू और नेहा, काजल, इन सब और मेरे पति जो मुख्य कारण है, अगर जो वो सही होता तो मेरे साथ कुछ गलत नहीं होता।
बिल्कुल।
उसे कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए।
अगर आपको आपके पति नहीं रखते हैं तो आप क्या कीजिएगा?
हम उनको जेल भिजवाना चाहेंगे और ये नहीं चाहेंगे कि जेल कर दिया गया उसके बाद फिर कोर्ट के थ्रू बे बेल उन्हें मिल जाता है।
हम्म।
उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा जिन्हें उसे लगे कि हाँ, हम दोषी हैं तो हमको सज़ा मिला है।
बिल्कुल। तो देखिए ये रोती बिलखती हैं और इन्होंने अपनी बातें आपके साथ रखा। और एक बात आप खुद से सोचिएगा कि किसी नए नवेली दुल्हन के साथ इस तरह का बर्ताव की जाए तो उस पर क्या बीत रही होगी उस समय।